ब्रजभूषण शरण सिंह मामले में नार्को टेस्ट को लेकर तमाम हो हल्ला होता नजर आ रहा है। इन सब के बीच सबकी नजरें खेल मंत्री पर भी बनी है कि अनुराग ठाकुर का क्या फैसला रहता है, क्या वो इस नार्को टेस्ट में पहलवानों के समर्थन में रहेंगे या ब्रजभूषण शरण सिंह के। वैसे तो उनके बयान जो नजर आए, उन्होंने साफ तौर पर यही बात करी कि हम यहाँ पर खुले तौर पर किसी को भी समर्थन नहीं कर रहे, हम समर्थन कर रहे हैं न्यायपालिका को। हमें विश्वास है कि न्यायपालिका का फैसला इस पूरे घटनाक्रम पर साफ तौर पर आता नजर आएगा और जिस तरीके से न्यायपालिका के फैसले को लेकर कई सारी मांगे उठाई जा रही हैं, ये सब बातें भी चौंकाने वाली हैं। लेकिन न्यायपालिका के फैसले को भरोसे के तौर पर यहाँ पर साफ तौर पर कहा गया है कि न्यायपालिका का फैसला ही सबसे ऊंचा फैसला होगा, न्यायपालिका के फैसले पर ही सभी बातें साफ होती नजर आएंगी। लेकिन अनुराग ठाकुर ने यह भी कहा था कि अगर कोई यहाँ पर जिम्मेदार होगा तो उसकी गिरफ्तारी की मांग सबसे पहले हमारे द्वारा उठाई जाएगी और उसकी गिरफ्तारी को लेकर तमाम फैसले भी लिए जाएंगे। तो इस तरीके से यहाँ पर साफ तौर पर बातें रखी गई हैं कि अनुराग ठाकुर चाहते हैं इस मामले में कि सबके सामने सच आए और उन्होंने ये भी कहा था कि हमने महिला पहलवानों के समर्थन में जांच कमेटी बुलाई, सबको आगे रखा, लेकिन इसके बावजूद भी इनको हम पर भरोसा नहीं है। तो पहली बात तो इनको धरना प्रदर्शन करना ही नहीं चाहिए। दूसरी बात यह कि अगर ये धरना प्रदर्शन कर भी रही हैं तो कहीं ना कहीं अनुशासन बनाए रखना चाहिए और जांच पर भरोसा रखना चाहिए कि जांच का फैसला क्या निकलकर सामने आता है। अब देखते हैं इस मामले पर अनुराग ठाकुर क्या अपने फैसले पर बने रहते हैं या नहीं, क्योंकि उन्होंने साफ कहा था कि जो भी निर्दोष होगा या जो भी दोषी होगा हम उसके समर्थन उसके खिलाफ में नजर आएंगे। लेकिन अनुराग ठाकुर ने ऐसा कोई कड़ा कदम नहीं उठाया, क्योंकि जांच कमेटी को लेकर ही कई सवाल खड़े कर दिए थे यहाँ पर पहलवानों ने कि जांच कमेटी ने हमारी बातें सुनी, रो पड़े, लेकिन इसके बावजूद भी उन्होंने कोई भी फैसला हमारे समर्थन में नहीं दिया, कोई भी बातें हमारे समर्थन में नहीं की, ये बात साफ तौर पर नजर आई। अब देखते हैं इस मामले पर अनुराग ठाकुर का बड़ा कदम क्या रहता है, क्योंकि पहलवानों को तो शायद अब खेल मंत्रालय से उम्मीद रही नहीं, क्योंकि ब्रजभूषण को पहले ही इस पद से हटा देना चाहिए था। आपको याद दिला दें, सुशील कुमार पर जब मामला फंसा था तो सुशील कुमार को पहले उनको पद से हटाया गया था, फिर उसके बाद कुछ जिम्मेदारियां सौंपी गई थी पुलिस को। तो इस मामले में भी ऐसा ही होना चाहिए था। अब देखते हैं इस मामले पर आए क्या राय बनती है। बने रहे चैनल के साथ ऐसी और तमाम जानकारियों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।